आज में बनाने जा रही हूं तरबूज और दलिया का कटलेट यह जो कटलेट है यह बहुत ही हेलडी होता है यह अपने बच्छों को टिफन में दे सकते हैं या आप नास्ते में खा सकते हैं यह देखिए घिसा हुआ ये तरबूज का चिलका है एक कप दलिया भीगा हुआ दो से चार घंटे और इसका पानी निचोड के हमें लेना है धनिया पत्ता प्याज चार से पांच हरी मिर्ज नमक और कसूरी मेथी अब ये सारे चीजों को डाल रखी हो कटोरी में अब इसमें दलिया डालके हमें अच्छे से मिक्स करना है इसको और इसमें हल्दी भी डालना है हमें हल्दी डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और नमक भी डाल लेंगे अब तवा घरम हो गया है अब इसमें हम तवे के उपर आयल लगाएंगे अब हम इसका कटलेट का अगार देंगे अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब इन लाइक जरूर कीजिएगा यह देखिए हमारा तयार हो गया है करारा सा हमारा कटलेट इसका कलर देखिए किता अच्छा सा कलर आ रहा है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे इसमें ज्यादा तेल भी नहीं लगता है यह बहुत ही हिल्दी होता है अब हम इसको सर्व कर लेंगे अब हम इसको सर्व कर लेंगे